Hello good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और आइए भी इस वीडियो में बात करते हैं। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to crack NTPC and group D exam. इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए हम लोग बात करते हैं इसमें कि इस एग्जाम को कैसे क्रैक करना है। एग्जाम देना अलग बात होती है, एग्जाम को क्रैक करना अलग बात होती है। इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट की आपको तैयारी करनी पड़ेगी और उसकी तैयारी कहाँ से करनी है, कौन सी आपके लिए बेस्ट बुक है। एक ऐसा बुक बताइए जिसमें कि आपको 90% परसेंट क्वेश्चन उसी बुक में से आ जाए, तो वो है आपका Master notes. और एक ऐसा coaching जहाँ से आप 100% चीज़ों को सीख सकते हैं, वो भी कम से कम समय में, वो है video coaching, smart video coaching. तो ये दोनों चीज़ आपको मिल जाएगी। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से चेक करिए, वहीं से आपको उसका लिंक मिलेगा। तो आइए हम थोड़ी सी बात करते हैं इसके सिलेबस और पैटर्न के बारे में। तो ग्रुप डी में आपको एक ही एग्जाम होगी और एनटीपीसी में आपका दो एग्जाम होगा। ग्रुप डी में देखिए आपका जो क्वेश्चन पूछा जाएगा, रीजनिंग में से 30 क्वेश्चन और साइंस में से 25 क्वेश्चन, मैथ में से 25 क्वेश्चन, टोटल मिला के हुआ आपको 80 नंबर ये आएगा। और आपको general awareness on current affairs में से करंट अफेयर्स स्पेशली आपको 10 से 12 क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस में क्वेश्चन आपको आएगा कितना, 7 से 8 क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ, जिसमें कि आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, बेसिक जी के ये सब आएगा। लेकिन आपको देखिए क्या याद रखना है, आपको कहाँ से पढ़ाई करनी है, आपको मैथ पढ़नी है, रीजनिंग पढ़नी है और साइंस पढ़नी है और करंट अफेयर्स पढ़ना है, आर्ट पेपर नहीं पढ़ना है। तो यही आपका नब्बे बिरानवे परसेंट चीज़ें कवर करती है। तो बस आपको इस तरह के सिलेबस को पढ़िए और ये सब चीज़ को पढ़िए आप Master notes में से। Master notes में से 90% तक क्वेश्चन एग्जाम में आती है, उसको मैंने ही लिखा है। अब देखिए आपको जो तैयारी होगी इस तरह से, आप इसमें लगभग में 90% तक तैयारी कर पाएगा, पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा नंबर आपको बिल्कुल आ जाएगा, क्योंकि 90% तक तैयारी मतलब कि Master notes में से क्वेश्चन आपको आएंगे। एनटीपीसी में दो एग्जाम होगी, सी बी टी वन और C B T two. C B T one में जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे वो 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि क्वालिफाइंग होगी। और यानी कि क्वालिफाइंग का मतलब कि इसमें जो भी स्टूडेंट टॉप करेगा वो आगे के एग्जाम के लिए फॉर्म भर पाएगा। और इसका जो नंबर है सी बी टी वन का, वो एन टी पी सी टू के लिए मतलब कि एग्ज़ाम का जो मेरिट बनेगा उसमें इसको नहीं जोड़ा जाएगा। तो ये रही बात। तो अब एन टी पी सी वन और N T P C C B T two दोनों का सिलेबस बिल्कुल सेम है। अब देखिए आपको इसमें 100 क्वेश्चन है, मैथ रीजनिंग, मैथ रीजनिंग और पूछा रहा है आपको जनरल अवेयरनेस का, जिसमें कि साइंस है, मतलब जो ग्रुप डी का सिलेबस है वही एनटीपीसी का भी सिलेबस है। इसमें भी मैथ रीजनिंग साइंस आपको लगभग में 75 टू 80% तक क्वेश्चन आपको आ रहे हैं एग्जाम में। करंट अफेयर्स का एक अहम रोल है, 10% से ज़्यादा क्वेश्चन आपको करंट अफेयर्स में से आती है। सी बी टी टू में भी में जो क्वेश्चन 120 क्वेश्चन है, जिसमें कि आपका 35 नंबर मैथ से, 35 नंबर रीजनिंग से, और आपको पूछ रहा है इसमें 50 नंबर जनरल अवेयरनेस से, जिसमें कि साइंस भी है, करंट अफेयर्स भी है और आर्ट पेपर भी है। तो इस तरह से ये रहा आपका सिलेबस और पैटर्न। आपको इसी अनुसार तैयारी करनी है, लेकिन आपको जिस जिस चीज़ पे ज़्यादा ध्यान देनी है वो है आपका math, reasoning, science, current affairs. Art paper को थोड़ा कम पढ़ना है एनटीपीसी और ग्रुप डी एग्जाम के लिए। ये सब चीज़ को आपको पढ़ना है Master notes में से। इसमें से 90% तक क्वेश्चन एग्जाम में टच होगी और वीडियो coaching में आपको ये सब चीज़ें सीखनी है। अब एक नया स्टूडेंट है, आपको मैथ अच्छे से नहीं बनती है, रीजनिंग अच्छे से नहीं बनती, साइंस समझ में नहीं आती है, तो ये सब चीज़ को जो तैयारी होगी आप वीडियो coaching का एप्लीकेशन आप यहाँ से लीजिए डिस्क्रिप्शन से, या फिर इस नंबर के व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट करिए, तो इससे आपको हमसे बात भी हो सकती है और आप यहाँ से ले सकते हैं ये सब चीज़ें। तो बस आप Master notes और वीडियो coaching लेकर के नॉर्मली आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। किसी भी तरह की कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए। और आपको जो अगर आप Master notes और वीडियो coaching को लेना चाहते हैं कैश ऑन डिलीवरी में, तो वो आपको पूरे bihar में मिल जाएगी, उसको हम प्रोवाइड करवा देंगे आपको कैश ऑन डिलीवरी में bihar में। और bihar से बाहर जितने सारे स्टेट होते हैं सभी जगह पे ये आप ऑनलाइन खरीदे तो मिल जाएगी। bihar में भी ऑनलाइन मिल जाएगी, लेकिन bihar में कैश ऑन डिलीवरी भी है, तो आप वहाँ से कैश ऑन डिलीवरी भी ले सकते हैं। तो ये रही बात। तो बहुत सारे लोगों को मन में ये बात आ गई है कि वो लोग पढ़ाई नहीं करते, मतलब कि वो लोग, उन लोगों को लगता है कि रेलवे जो है प्राइवेट हो गई है, अब उसमें मतलब कि कोई चांसेस नहीं है, और वो पढ़ाई भी छोड़ चुके हैं। ये सब देखिए अफवाह है, पूरी तरह से बात सच नहीं है। हाँ, ये बात सच है कि रेलवे में प्राइवेट कंपनियों की एंट्री हो गई है, प्राइवेट ट्रेन भी चल रही है और सभी स्टेशनों को लगभग में प्राइवेटाइजेशन भी किया जा रहा है। लेकिन वो आप लोग यही नहीं समझ रहे हैं कि वो किस चीज़ को प्राइवेट किया जा रहा है। जैसे देखिए, आप लोग भी देखे होंगे ट्रेन की जो सुविधा होती है, स्टेशन पर की जो सुविधा होती है, वो अच्छे खासे नहीं होते हैं। तो इसलिए उस सुविधा को बढ़ाने के लिए, साफ़ सफाई को ध्यान में रखने के लिए, यात्रियों की सुविधा के लिए किसी तरह की कोई परेशानी ना हो, इसलिए वो प्राइवेट कंपनियों को कॉन्ट्रैक्ट पे दे रही है। सरकार पहले भी उतना ही पैसा खर्च करती थी, लेकिन रेलवे अपने रेलवे कर्म के जो सरकारी कर्मचारी थे वो उस लेवल में जाके सर्विस नहीं डिलीवर कर पा रहे थे, आ, मतलब कि जो पैसेंजर्स होते थे उन लोगों के। तो इसलिए सुविधा को बढ़ाने के लिए ऐसा किया गया है। इसका जो रेलवे के में जो काम कर रहे हैं कर्मचारी, उस पर ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो जैसे पहले जो ग्रुप डी के स्टाफ होते थे वो ऐसे अभी भी रहेंगे, क्योंकि जिम्मेवारी तो जो सरकारी कर्मचारी रहेंगे उसी पे होगी। स्टेशन मास्टर जैसा पहले था वैसा अभी भी उसको प्राइवेट नहीं किया जा सकता। कोई प्राइवेट आदमी ट्रेन को नहीं चला सकता, ऐसा मतलब पॉसिबल ही नहीं है इंडिया में। तो इसलिए आप लोग ये सब चीज़ पे ध्यान बिल्कुल भी मत दीजिए और आप लोग बिल्कुल तैयारी को जारी रखिए। जो स्टूडेंट बोल रहा है उसको बोलने दीजिए, क्योंकि ये भारतीय रेलवे अठारह सौ तिरपन से चल रही है। प्राइवेट सब कुछ नहीं हो सकता। अगर ट्रेन होगी भी प्राइवेट ना तो सरकारी जो पहले से जो पोस्ट है जो सब निकली हुई है वो सब रहेगी, वैकेंसी आती रहेगी। आप लोग पढ़ाई मत बंद करिए। इस वीडियो में बस इतना ही। आपको फिर से मिलते हैं किसी और वीडियो में। और आप लोग इस वीडियो में कमेंट करके बताइए आपको कि क्या सब दिक्कत है, आपको पढ़ाई में कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, कौन से चैप्टर में प्रॉब्लम है। हम वैसे यूट्यूब पे भी हम अपने Master notes के एक एक चैप्टर का वीडियो हम अपलोड करेंगे और ये तो एप्लीकेशन में तो है ही। और आप के लिए बस बहुत ही ज़्यादा खास होगा ये Master notes. आप इस Master notes को लेकर के आप ईजी वे में बहुत ही आसानी से एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। Thank you so much. आपको फिर से मिलते हैं किसी और वीडियो में।